पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना देखे एकिसमी सदी के भारत में जोग हमारे कर्म को हमारे विचारों को हमारे बातावन को प्रभावित करता है और ये प्रक्रिति का अनमोल उपहार मावारती के संतानों को मिला है और एक इसमी सदी का भारत जो विस गुरू की राह पर वढ़ा है और जो है वो तिजश्वी यादव से जोडते हुए नजर आ रहे हैं कल भी उन्होंने प्रेस कौनफरेंस के मादम से तिजश्वी यादव के सरकारी पिये प्रितम सिंग पर काफी गंभीर आरोप लगाये थे और यह भी आरोप लगाते हुए कहा था कि यह जो गेस्ट्रूम बुक कर आया गया है यह पिये जो है उनके तिजश्वी यादव के प्रितम उन्होंने करवाया है काफी गंभीर आरोप लगाते हुए नजर आय थे जिसके बादर आरज्योडी राजसभा सांसद मनुझा ने सफाई दी थी अब उसको लेकर एक बार फिर विजय कुमार सिन तिजश्वी यादव और आरजडी राजसभा सांसद मनुझा पर हमलावर नजर आये और साफो तोर पर कहते वे नजर आ रहे हैं कि मनुझा जासे लोग जो हैं वो काफी विद्वान लोग है वो लोग पद के लिए पैर पकड़ने के लिए भी तयार हो जाते हैं हम लोग स्वाभिमान को छोड़ते नहीं है विज़य कुमार सिना ने साफ तोर पर जबरदस्त निशाना साधा है मनोचा पर इसी के सास साथ तमाम मुद्धों को लेकर क्या कुछ कहते वे नजर आ रहे हैं ब्यार के उपर मुख्यमंत्री विज़य कुमार सिना पहले आप यह पूरा उपहार मा भारती के संतानों को मिला है और एकिस्मी सदी का भारत जो विज़ गुरू की रापर वढ़ा है देश के मानिये प्रदान मंत्री जी ने विज़य को यह उपहार ही नहीं दिया इस जोग से अवगट कराया बसुधाय कुटमकम का भाव इस से बढ़ाने का विज इतना जरूर कहना चाहूंगा कि पद के लिए पाउं पकरने का और सम्मान के लिए सोहिमान नो छोड़ें आज राजद का जो कल्चर है अपराधिव रजटाचारी को पोसित करने का उसको प्रसिक्षन का और पोसित करने का ये मानसिक्ता से मुक्त हों क्योंकि जब तक ये मा में बारी है सत्त को स्विकार करकर के गलत नकरात्मक मानसिक्ता से मुक्ति का अभियान चलाना चाहिए अरक्षन के मामले में क्या सुप्रिम कोट जाएंगे जिस तरह से हाई कोट का निरने आया है देखे अभी बताया गया है हमारे अद्धक्ष ने प्यान दिया है उसका कि फियार के उपर मुख्य मंजर विजय कुमार सिना तो साथ इसात कहा कि हम लोग ऐसे लोग नहीं हैं समान के लिए सुभ़मान से छेड़ चार नहीं करते हैं इसी के साथ साथ नीट पेपर लिक मामले को ले कर है आरोप प्रत्यारोप का दोर जारी है पक्ष बिपक्ष पर हमलावर है तो वही बिपक्ष भी पीछे नहीं हट रही है और इसे पूरे मामले में बिहार सरकार के मंत्रियों की सनलिपता बता रही है ऐसे में जब जाच होगा और क्या कुछ निसकर से सामने आएगा या देख भाल